वाओ, pizza हमारा तैयार है। तो ये देखिए, बहुत ही मज़े का हमारा beef tikka pizza तैयार है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा ईद पे। अस्सलाम वालेकुम, welcome to kitchen with Amna dot com. मैं हूं आमना और आप देख रहे हैं kitchen with Amna YouTube channel. तो आज हम bakra Eid स्पेशल में बना रहे हैं beef tikka pizza. बच्चों को बीफ पसंद नहीं होता, लेकिन आप उसे पिज़्ज़े में डाल के बना सकते हैं तो बहुत ही मज़ेदार बनेगा और बच्चे उसे खा भी लेंगे। तो उसके लिए हमें जो चीज़ें चाहिए, pizza बनाने के लिए डो लिए हमने, इसकी रेसिपी मैं आपको बनाना सिखा चुकी हूँ, आप इस क्लिप में देख सकते हैं। डो बनाने के लिए हमें जो चीज़ें चाहिए, दो कप मैदा, वन टीस्पून चीनी, one teaspoon instant yeast, half teaspoon नमक, टू टेबलस्पून Oil. हस्ब ज़रूरत हम नीम गर्म दूध लेंगे, आप नीम गर्म पानी भी ले सकते हैं। मैदे में ईस्ट डालेंगे, नमक, चीनी मिक्स करेंगे, दूध डालेंगे और थोड़ा थोड़ा गूंद लेंगे। साथ इसमें Oil डाल देंगे और Oil डाल के हम इसे गूंद देंगे तकरीबन दस से पंद्रह मिनट के लिए। तो डो हमने अच्छे से गूंद ली है, अब इसे हम कवर करके रख देंगे एक दो घंटे के लिए। प्लास्टिक रैप से इसे कवर कर लें, अगर प्लास्टिक रैप नहीं है तो कोई बॉक्स में डाल के इसे कवर करके रख दें। तो अब इसे हम रख देंगे तब तक जब तक ये राइज ना हो जाए। Boneless Beef लिया है मैंने दो सौ ग्राम, इस तरह के क्यूब्स कटे हुए, और इस पर वन टीस्पून मैंने कच्चा पपीता लगाया। अगर कच्चा पपीता आपके पास नहीं है तो आप कचरी का पाउडर भी लगा सकते हैं। और इसे मैंने एक घंटे के लिए रख दिया था कच्चा पपीता लगा के। दही लिए हमने वन टेबल स्पून, दो जवे लहसुन के लिए जिसे मैंने क्रश कर लिया। Oil लिया हमने वन टीस्पून, tikka masala लिए हमने वन टीस्पून। ये चीज़ें होगी टिक्के के लिए। और टॉपिंग के लिए जो हमें चीज़ें चाहिए, PIZZA SAUCE लिए हमने वन फोर कप, हाफ कटी हुई हमने प्याज ली जिसे हमने लंबाई में काट लिया, आधी कटी हुई शिमला मिर्च ली, इसे भी हमने लंबाई में काट लिया, दो अदद कटी हुई हरी मिर्चें ली हैं, आधा कटा हुआ टमाटर लिया जिसे लंबाई में काट लिया, ऑलिव्स लिए हमने चार पांच जिसे हमने गोल गोल काट लिया, मोज़रेला और चेडर चीज़ लिए हमने एक कप ग्रेट किया हुआ, और ऑरिगेनो लेंगे और थाइम लेंगे हस्बे ज़रूरत, थोड़ा थोड़ा सा ले लेंगे। Homemade pizza sauce और Homemade Tikka Masala की रेसिपी मैं आपको बनाना सिखा चुकी हूँ। अगर आप घर में नहीं बनाना चाहते तो आप मार्केट से भी ले सकते हैं और इसकी रेसिपी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बॉल में हम बीफ डालेंगे और इस पर लगाएंगे लहसुन, दही, tikka masala, Oil, मिक्स कर लेंगे। जो tikka masala है उसमें नमक है, इसलिए हमने नमक इसमें नहीं डाला। टिक्के मसाले में नमक पहले से मौजूद है। अच्छे से मिक्स हो गया। अब इसे कवर करके रख देंगे एक घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पे।
एक घंटा हो चुका है, अब इसे हम कुक कर लेंगे। पैन लेंगे, उसमें ये सारा डाल देंगे, फैला लें सारा। हल्की आंच पे इसे रख देंगे हम आधे घंटे के लिए कवर करके। आधा घंटा हो चुका है। ये देखिए बीफ टिक्का हमारा तैयार है, पानी इसका सारा खुश्क हो चुका है। अब थोड़ी सी हम फ्लेम हाई करेंगे और इसको ज़रा और ज़्यादा खुश्क कर लेंगे। मसाले को साथ साथ चलाते जाएंगे और फ्लेम हमने हाई रखी है सिर्फ एक दो मिनट के लिए। तो ये हो गया है, इसे हम निकाल लेंगे और इसे ठंडा होने के लिए हम साइड पर रख देंगे। सारी चीज़ें हमारी तैयार हैं, डो भी हमारी राइज हो चुकी है और टिक्का भी तैयार है। अब हम टॉपिंग करने से पहले हम पतीले को प्रीहीट कर लेंगे। एक बड़ा सा हमने पतीला लिया, उसमें नमक बिछा लिया और जाली स्टैंड रख दिया। अगर जाली स्टैंड नहीं है तो कोई सा स्टील का बर्तन रख दें। अब इसे कवर करके हम प्री हीट होने देंगे तब तक जब तक हम पिज़्ज़े की टॉपिंग ना कर लें। फ्लेम मैंने मीडियम टू लो रखी हुई है। सबसे पहले हम डो को निकाल के बेल लेंगे। सबसे पहले हम खुश्क मैदे का डस्ट करेंगे और डो को निकाल लेंगे। इस तरह से इसे पंच करेंगे और इसको बेल लेंगे। ये हमने बेल लिया। अब एक बेकिंग ट्रे लेंगे, इसे हम ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। सारी हमने ऑयल से ग्रीस कर ली। अब ये pizza Dough को हम इसके ऊपर रख देंगे। सारा फैला लेंगे। इसको सारा हमने फैला लिया। अब इसके ऊपर हम PIZZA SAUCE लगाएंगे। तो सारी PIZZA SAUCE हमने लगा ली है। अब थोड़ा सा चीज़ डालेंगे। तो मोज़रेला चेडर चीज़ हमने थोड़ा थोड़ा इस पर डाल दिया। अब इस पर डालेंगे हम बीफ के टिक्के। तो टिक्का हमने सारे लगा लिए। अब इस पर हम डालेंगे कटी हुई प्याज। प्याज आपको नहीं पसंद तो आप मत डालें। कटी हुई शिमला मिर्च, कटे हुए टमाटर, कटी हुई हरी मिर्चें, फिर से चीज़ डालेंगे मोज़रेला चेडर। अब लास्ट में डालेंगे ऑलिव्स। अब इस पर डालेंगे ऑरिगेनो, थाइम। अगर थाइम और ऑरिगेनो नहीं है तो आप मत डालें। और अब हम इसे बेक करेंगे 20 मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे। आप चाहे आप इसे पतीले में बना सकते हैं, तवे पे भी, ओवन में भी और पैन में भी। पतीला हमारा अच्छे से प्रीहीट हो चुका है।
बीस मिनट हो चुके हैं। Beef tikka pizza हमारा तैयार है। वाओ, pizza हमारा तैयार है। तो beef tikka pizza हमारा तैयार है। अब इसे हम स्लाइस में काट के दिखाएंगे। तो ये देखिए, बहुत ही मज़े का हमारा beef tikka pizza तैयार है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा ईद पे। अगर आपको ये beef tikka pizza की रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, इसे शेयर कीजिए और इस बटन पे क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपने अभी तक डाइट विद आमना चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस बटन पे क्लिक करके उसे सब्सक्राइब करें और साथ वाले बेल आइकन के बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि उससे आने वाली मेरी हर नई रेसिपी सबसे पहले आप तक पहुँचेगी। अल्लाह हाफिज़।